अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। अमूल्य रतन, अमूल्य रतन, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। भक्ति में नौधा भक्ति करने वालों को परमात्मा उनकी भावना के अनुरूप उनके इष्ट देव का साक्षात्कार कराते हैं, परंतु भक्ति का फल ज्ञान प्रदान करने जब स्वयं परमपिता परमात्मा इस सृष्टि पर अवतरित होते हैं तो अपने बच्चों को साक्षात्कार मूर्त बनाते हैं। साक्षात्कार मूर्त बनने से क्या अभिप्राय है और इसकी विधि क्या है, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे। और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। तो सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
तो सब आज हम बात करेंगे 10 November 1983 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है साक्षात्कार की चाबी। परमात्मा कहते हैं कि हर एक के मस्तक बीच त्रिशूल अर्थात त्रिमूर्ति स्मृति की स्पष्ट निशानी दिखाई देती है। शक्ति की निशानी त्रिशूल दिखाते हैं। तो हर एक त्रिशूलधारी शक्ति सेना होना बाप दादा और आप, यह त्रिमूर्ति सदा स्पष्ट रूप में रहती है। वह कभी मर्ज कभी इमर्ज होती है। बाप दादा के साथ साथ मैं श्रेष्ठ शक्तिशाली आत्मा हूँ, यह भी याद रहता है। इसी त्रिमूर्ति स्मृति से शक्ति में शिव दिखाई देगा। तो सब इस त्रिशूल से क्या अभिप्राय है, स्पष्ट करें।
भक्ति मार्ग के अंदर त्रिशूल का बहुत महत्व है।
जी।
कहीं पर भी धुनी लगाते हैं तो वहाँ त्रिशूल गाड़ते हैं और शक्तियों के हाथ में भी त्रिशूल देते हैं।
जी।
तो परमात्मा कह रहे हैं ये आप त्रिमूर्ति आत्माएं एक है, मैं शिव शक्ति हूँ।
और एक हमारे साथ बाप और दादा कंबाइंड है। शिव बाबा परमात्मा सर्वशक्तिमान और आदि पिता ब्रह्मा बाबा, बाप दादा दोनों कंबाइंड हैं। और जब हम आत्माएं उनकी याद में रहती हैं तो हम शिव शक्ति के साथ जैसे कंबाइंड हो जाती हैं।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं ये त्रिमूर्ति त्रिशूल की निशानी है। जब त्रिमूर्ति बन करके आप बच्चे रहते हो, बाप दादा के साथ कंबाइंड होकर के रहते हो, तो सर्व शक्तियां आपके जीवन में आ जाती हैं और उन सर्व शक्तियों का प्रतीक त्रिशूल दिखाया है।
जी। हम्म। हम्म।
त्रिशूल कोई हिंसक शस्त्र नहीं है, लेकिन ये त्रिमूर्ति की स्मृति की यादगार, जिससे आत्मा शक्ति संपन्न बन जाती है, वो शक्ति संपन्न आत्मा की निशानी त्रिशूल दिखाई गई है।
जी। जी, इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि कई मंदिरों में बाप दादा के कंबाइंड यादगार शिव की प्रतिमा के साथ उसी प्रतिमा में मनुष्य आकार भी दिखाते हैं। यह बाप दादा का कंबाइंड यादगार है, साथ साथ शक्ति भी दिखाते हैं। तो इस त्रिमूर्ति स्मृति स्वरूप स्थिति से सहज ही साक्षात्कार मूर्त बन जाएंगे। अब सेवाधारी मूर्त, भाषण करता मूर्त, मास्टर शिक्षक बने हो, अभी साक्षात मूर्त बनना है। सहज योगी बने हो, लेकिन श्रेष्ठ योगी बनना है। तपस्वी बने हो, महातपस्वी और बनना है।
परमात्मा हम सबको सहज योगी का टाइटल देते हैं, लेकिन कहते हैं कई बार सहज योगी समझने से अलबेलापन आ जाता है, इसलिए आप सहज योगी के साथ साथ श्रेष्ठ योगी हो, तपस्वी के साथ साथ महातपस्वी हो। जब ये टाइटल अपने याद रहते हैं कि मैं महातपस्वी हूँ, श्रेष्ठ योगी हूँ, मैं मास्टर त्रिमूर्ति हूँ, तो साक्षात्कार मूर्त बनने की ये विधि है। क्योंकि जब हम इस स्वरूप में स्थित होते हैं तो शिव और कंबाइंड में शक्ति, इन दोनों का साक्षात्कार आत्माओं को होने लगता है।
जी।
इसी या इसी की यादगार मंदिरों के अंदर शिवलिंग के ऊपर कई बार शिवलिंग के साथ साथ उसके अंदर एक मूर्ति दिखाई देती है मनुष्य आत्मा की। तो परमात्मा कहते हैं आप बच्चों की यादगार है, शिव बाबा के साथ आप कंबाइंड रहते हो। तो ये कंबाइंड स्वरूप की यादगार मंदिरों के अंदर भी पूजी जाती है।
जी।
लेकिन वर्तमान समय आपको महातपस्वी बन करके रहना है, सहज योगी नहीं लेकिन श्रेष्ठ योगी बन करके रहना है, तब आपके जीवन से लोगों को साक्षात्कार होंगे। तो साक्षात मूर्त हम ऐसे बनेंगे तब हम साक्षात्कार करा सकेंगे।
हम्म। बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि आजकल सेवा कहो, तपस्या कहो, पढ़ाई कहो, पुरुषार्थ कहो, पवित्रता की सीमा कहो, किस लहर में चल रही है जानते हो? सहज योगी के सहज शब्द की लहर चल रही है, लेकिन लास्ट समय के प्रमाण वर्तमान मनुष्य आत्माओं को वाणी की नहीं, लेकिन श्रेष्ठ वाइब्रेशन, श्रेष्ठ वायुमंडल जिससे साक्षात्कार सहज हो जाए, इसी की आवश्यकता है।
परमात्मा हम सब बच्चों का विशेष अटेंशन खिंचवा रहे हैं कि आजकल बच्चे पढ़ाई करते हैं, योग करते हैं, पवित्रता के नियमों की धारणा भी करते हैं, खान पान की भी शुद्धि रखते हैं, लेकिन एक सहज की लहर चल गई, सहज योगी जैसे चल रहे हैं। करना है दृढ़ता के साथ, उस जीवन को अपनाना है, उसकी बजाय अलबेलापन उसमें मिक्स हो गया है।
हम्म।
अंतिम समय है, परमात्मा कहते हैं आप बच्चों को साक्षात्कार मूर्त बनना है, तो इतना अटेंशन दे करके पढ़ाई पर भी ध्यान हो, हमारी धारणाओं पर भी ध्यान हो, तो हम श्रेष्ठ योगी बन जाएंगे। सहज योगी की बजाय श्रेष्ठ योगी जब बनेंगे तब हमारे द्वारा अनेक आत्माओं का परिवर्तन होगा। तो परमात्मा अपने बच्चों को अंतिम समय की तैयारी के लिए कह रहे हैं कि ऐसा समय भी आ गया है जो आप बच्चों को अलबेला नहीं बनना है, बल्कि अलर्ट होकर के साक्षात्कार मूर्त बन करके विश्व कल्याण की सेवा करनी है, अपने स्वरूप से अन्य आत्माओं को अनुभव कराने हैं।
जी।
इसलिए खुद जब बनोगे तब दूसरों को अनुभव करा सको।
परमात्मा कहते हैं कि अनुभव भी साक्षात्कार समान है। सुनाने वाले तो बहुत हैं, जिन्हों को सुनाते हो वो भी सुनाने में कम नहीं, लेकिन कमी है साक्षात्कार कराने की, वह नहीं करा सकते। यही विशेषता, यही नवीनता, यही सिद्धि आप श्रेष्ठ आत्माओं में है। इसी विशेषता को स्टेज पर लाओ, इसी विशेषता के आधार पर सभी वर्णन करेंगे कि हमने देखा, हमने पाया, हमने सिर्फ सुना नहीं लेकिन साक्षात बाप की झलक अनुभव की।
वर्तमान समय जिसको भी ज्ञान हम सुनाते हैं, कोर्स कराते हैं, तो वो आत्माएं भी ऐसा सीख जाती हैं, क्योंकि बुद्धि तीक्ष्ण होती है, तो वो भी सुनाना शुरू कर देते हैं। परमात्मा कहता है ये सेवा तो आप अच्छी कर रहे हो, लेकिन सुनाना, ज्ञान सुनाना ही कोई सेवा नहीं है। आप उसका स्वरूप बन करके, उसके अनुभवी बन करके अनुभव कराओ। आपके जीवन में वो बातें होंगी तब दूसरों को कहेंगे, उनको साक्षात्कार हो जाएगा। तो परमात्मा कह रहे हैं अब साक्षात बाप समान बन करके फिर ज्ञान दो। आपके स्वरूप में ज्ञान उतरा हुआ हो तो आपको कहने की भी जरूरत नहीं है। आपके जो वाइब्रेशन है, आपके जो भावनाएं हैं, उन आत्माओं को टच होंगी और उनको अनुभव होगा ये तो साक्षात बाप समान, भगवान के समान है जो हमें इतनी अच्छी बातें सुना रहे हैं।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं दूसरों को कहना सिर्फ ऐसे ही सुना देना नहीं, अनुभवी मूर्त बन करके फिर दूसरों को कहो।
जी, परमात्मा कहते हैं कि फलानी बहन व फलाना भाई बोल रहे थे, यह अनुभव नहीं, लेकिन इन्हीं द्वारा कोई अलौकिक शक्ति बोल रही थी। जैसे आदि में ब्रह्मा को साक्षात्कार हुआ विशेष शक्ति का, तो क्या वर्णन किया, यह कौन था, क्या था। ऐसे सुनने वालों को अनुभव हो कि यह कौन थे। सिर्फ पॉइंट्स नहीं सुने, लेकिन मस्तक बीच पॉइंट ऑफ लाइट दिखाई दे। यह नवीनता ही सभी की पहचान की आंख खोलेगी।
सेवा की बहुत अच्छी एक विधि परमात्मा हम सबको सिखा रहे हैं कि आप केवल पॉइंट्स रट करके, पॉइंट्स का चिंतन करके फिर नहीं सुनाओ, लेकिन जब आप स्वरूप में स्थित होकर के सुनाएंगे किसी को, पॉइंट बन करके कोई पॉइंट देंगे तो आपके मस्तक से वो पॉइंट का अनुभव होगा, साक्षात्कार होगा और उनको लगेगा कि ये भाई या ये बहन हमें नहीं समझा रही थी, लेकिन कोई शक्ति थी।
जी।
परमात्मा ने बहुत अच्छा मिसाल दिया कि जब शुरू शुरू में शिव बाबा की प्रवेशता होनी थी, उस समय ब्रह्मा बाबा को साक्षात्कार हुआ और उनको ये अनुभव हुआ कि कोई शक्ति थी, कोई लाइट थी, कोई शक्ति थी, ऐसा ही वर्णन किया उन्होंने। कौन था, क्या था, उनको उस समय पहचान नहीं थी, लेकिन अनुभव किया कि कोई शक्ति थी।
हम्म।
ऐसे ही आप बच्चों के सामने जब कोई आते हैं तो केवल पॉइंट्स उनको नहीं सुनाओ, लेकिन आपके मस्तक से वो लाइट उनको अनुभव हो, दिखाई दे, ऐसे स्वरूप में स्थित होकर के फिर सेवा करो। ये सेवा की नवीनता होनी चाहिए।
जी, परमात्मा कहते हैं कि अभी पहचान की आंख नहीं खुली है, अभी तो दूसरों की लाइन में आपको भी ला रहे हैं। जैसे यह यह है वैसे यह भी हैं, जैसे वह भी यह कहते हैं वैसे यह भी कहते हैं, यह भी करते हैं, लेकिन यह वो ही है जिसका हम आह्वान करते हैं, जिसका इंतज़ार कर रहे हैं। अभी इस अनुभूति की आवश्यकता है। इसका साधन है सिर्फ एक शब्द को चेंज करो, सहज योगी की लहर को चेंज करो। सहज शब्द पवित्र प्रवृत्ति में नहीं यूज करो, लेकिन सर्व सिद्धि स्वरूप बनने में यूज करो।
परमात्मा हम बच्चों को वर्तमान सेवाओं के रूपरेखा को परिवर्तन करने की बहुत अच्छी विधि बता रहे हैं, क्योंकि अभी तक भी जब हम किसी को कोई ज्ञान की बात सुनाते हैं तो कहते हैं फलाने ने भी उस धर्म में भी ऐसी बातें हैं, यहाँ भी ऐसी हैं, वहाँ भी ऐसी हैं, सब समानता के रूप में देखते हैं।
जी।
लेकिन ये वही आत्माएं हैं जिनका हम आह्वान कर रहे थे, जिनको हम पुकार रहे थे, ये वही देवी देवताओं की हमारी इष्ट आत्माएं हैं, ये अनुभव नहीं कर पाते। अब ये अनुभव कराने के लिए सिर्फ पॉइंट नहीं सुनाना है, अपने उस शक्ति स्वरूप में स्थित होकर के कभी कोई बात किसी को सुनानी है। परमात्मा कहते हैं अगर इस लहर को परिवर्तन करना है तो आप सहज योगी शब्द को यहाँ पर प्रयोग नहीं करो, श्रेष्ठ योगी बन करके उस स्वरूप में स्थित होकर के फिर दूसरों को ज्ञान दो, तो वो लहर समाप्त हो जाएगी, परिवर्तन हो जाएगी। नहीं तो वही लहर जैसे सब कहते हैं ऐसे आप कहते हैं, अनुभव नहीं कर पाते।
हम्म।
तो परमात्मा हम सब बच्चों को कह रहे हैं, सहज शब्द जो है वो सिद्धि स्वरूप स्थिति में यूज करो, लेकिन योगी जीवन में सहज बन करके अलबेले नहीं बनो।
जी, और इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि श्रेष्ठ योगी की लहर, महातपस्वी मूरत की लहर, साक्षात्कार मूरत बनने की लहर, रूहानियत की लहर, अब इसकी आवश्यकता है।
परमात्मा ने हम सबको चार लहरें बता दी कि वर्तमान समय सेवा की रूपरेखा इस प्रकार की होनी चाहिए। सहज योगी की जगह पर आप श्रेष्ठ योगी हैं, तपस्वी की जगह पर आप महातपस्वी आत्माएं हैं, साथ साथ रूहानियत से संपन्न आत्माएं हैं और साक्षात्कार मूर्त हैं। जब ये लहर फैलेगी, ये साक्षात्कार कराने वाले हैं, ये रूहानियत में रहने वाले हैं, ये श्रेष्ठ योगी, ये महातपस्वी हैं, तब परमात्मा का अनुभव लोगों को होगा और उनको पहचान की आंख खुल जाएगी कि कोई शक्ति है जिसको मुझे मैं ढूंढ रहा था वो मुझे मिल गई।
परमात्मा कहते हैं कि अभी आदि समान साक्षात्कार की लहर फैलाओ, धूम मचाओ। आप साक्षात बाप बनो तो साक्षात्कार आप ही हो जाएगा। साक्षात बाप बनना ही साक्षात्कार की चाबी मिलना है। अभी थोड़ा-थोड़ा अनुभव करते हैं, लेकिन यह चारों ओर लहर फैलाओ।
क्योंकि इसी से ही प्रत्यक्षता होनी है। जब तक हम साक्षात्कार मूर्त नहीं बने हैं, साक्षात्कार लोग नहीं कर रहे हैं, तब तक बाबा की प्रत्यक्षता नहीं हो रही।
जी।
इसलिए परमात्मा हम सबको कह रहे हैं, आप साक्षात बाप समान बनो। जब आपके द्वारा अनुभव होगा कि यही मेरे इष्ट हैं, यही मेरे पूर्वज हैं, तो लोगों को अनुभव होने लगेंगे, साक्षात्कार होने लगेंगे। तो ये सेवा की बहुत अच्छी विधि है कि जब हम उस स्वरूप में स्थित होकर के कभी कोई बात किसी को कहेंगे तो उनको ये लगेगा कि ये भाई नहीं कह रहा है, इनके द्वारा भगवान बोल रहा है।
हम्म।
जब ये स्मृति, ये अनुभव होने लगेंगे तो साक्षात्कार शुरू हो जाएंगे, और साक्षात्कार होंगे तो अपने आप लोग भागेंगे, कहेंगे यही है, यही है, यही है। फिर दूसरों तक जो बुद्धि जा रही है उससे निकल करके एक तरफ बुद्धि लग जाएगी।
यानी हमारे अंदर ईश्वरीय शक्ति इतनी समा जाए कि सामने वाले को ईश्वर ही नजर आए, उन्हीं की वाणी, उन्हीं का ही ज्ञान समझाए।
इसीलिए तो भक्ति में कहा है, जिधर देखते हैं उधर तू ही तू है।
जी।
जबकि वो भगवान कहता है मैं सब में नहीं हूँ, इतना वो भगवान की याद में लीन है जो उसके द्वारा भगवान का अनुभव हो रहा है।
हम्म।
तो परमात्मा कह रहे हैं ये भक्ति का जो गायन है कि जिधर देखते हैं उधर तू ही तू है, वो तभी होगा जब आप बच्चे अपने उस स्वरूप में स्थित होकर के ऐसा अनुभव कराओगे कि ये सामने वाली आत्मा नहीं बोल रही है, इनके द्वारा कोई शक्ति बोल रही है, तब वो अनुभव करेंगे कि ये भगवान का कार्य है और भगवान इनके द्वारा करा रहा है।
बिल्कुल। हम्म, और इसके लिए परमात्मा कहते हैं कि सबसे पहले प्लान स्वयं को सर्व कमजोरियों से प्लेन बनाओ, तब तो साक्षात्कार होगा। अगर यह प्लान प्रैक्टिकल में आ जाए तो सेवा आपके चरणों में झुकेगी। अभी परमात्मा की यह आश पूरी करनी है।
क्योंकि जब तक किसी भी प्रकार की उलझन है, जब तक बुद्धि प्लेन नहीं है, बिल्कुल क्लीन क्लियर, प्लेन माना बिल्कुल साफ स्वच्छ, तब तक प्लान जो बनाते हैं सेवा के वो प्रैक्टिकल नहीं आते हैं। परमात्मा कह रहे हैं प्लान्स तो आप लोग सेवा के बहुत बनाते हो, लेकिन प्लेन बुद्धि बन जाए, कोई भी हलचल वाले संकल्प ना हो, तभी सेवा में सफलता मिलेगी। अब वर्तमान समय हम सबको प्लेन बुद्धि बन करके प्लान को प्रैक्टिकल में लाना है।
जी।
केवल प्लान्स नहीं बनाते रहना, नहीं तो प्लान्स प्लान्स बनते रहते हैं, कागज़ पर ही रह जाते हैं, प्रैक्टिकल में नहीं आते। तो परमात्मा उसकी ये विधि बता रहे हैं कि बुद्धि को बहुत प्लेन कर लो, सब समस्याओं को समाप्त करो। जब सब समस्याएं, सब कमजोरियां समाप्त हो जाएंगी, तब आप साक्षात्कार मूर्त बनेंगे और आपके द्वारा सेवाओं में सफलता प्राप्त होगी।
जी। परमात्मा कहते हैं कि जैसे साकार दीदी के विशेष संस्कार सेवा के प्लान को प्रैक्टिकल में लाने का, उमंग उत्साह दिलाने का रहा, वैसे अभी भी वो ही संस्कार नई दुनिया की स्थापना के कार्य को व कार्य के अर्थ निमित्त बने हुए ग्रुप को और तीव्र गति देने का पाठ चल रहा है।
क्योंकि दीदी अव्यक्त हुई हैं, दीदी मनमोहिनी के विषय में बाबा बता रहे हैं कि वो आत्मा के अंदर प्लेन, जो भी प्लान बनते थे ना, अभी अभी करना है, प्रैक्टिकल करना है, सिर्फ प्लान नहीं बनाने हैं।
जी।
और हर एक को उमंग उत्साह दिलाने की बहुत अच्छी विशेषता थी। कोई भी कार्य होता था, अरे तुम कर सकते हो, बहुत अच्छा करते हो, ऐसे उमंग उत्साह उसको भर देती थी। तो साकार में दीदी की ये विशेषताएं रही और अव्यक्त हुई हैं तो एडवांस पार्टी के अंदर भी वही उमंग उत्साह भर रही हैं, ये प्लान प्रैक्टिकल करो, ये करो, ये करो। तो जैसे अव्यक्त होने के बाद एडवांस पार्टी में वो फोर्स भर रही हैं, क्योंकि दीदी की ये साकार में विशेषता रही।
जी।
अव्यक्त होने के बाद अभी नया जन्म नए जो स्थान पर गए तो एडवांस पार्टी जो सतयुग की स्थापना के निमित्त है, परमात्मा बता रहे हैं, उनमें भी ये उमंग उत्साह वो भर रही हैं।
जी। परमात्मा आगे कहते हैं कि शक्तियों को हमेशा माँ के रूप में याद करते हैं।
पालना लेने के संकल्प से याद करते हैं। मैसेज तो बहुत दिया और अभी और भी देने वाले तैयार हो गए। अभी चाहिए पालना वाले जो विशेष निमित्त हैं, उन्हों का कार्य अभी हर सेकंड बाप की पालना में रहना और सर्व को बाप की पालना देना।
पालना देने की यथार्थ विधि समझ करके सबकी पालना दें, क्योंकि ज्ञान सुनाने वाले तो बहुत आ रहे हैं, ज्ञान सुनने वाले भी बहुत निकल रहे हैं, लेकिन सिर्फ ज्ञान सुन करके चले जाते हैं, उनकी पालना नहीं हो पाती। और जब तक बच्चे को भी अगर माँ बाप ठीक पालना नहीं देते हैं तब तक उसकी कमजोरियां समाप्त नहीं होती, शक्तिशाली वो आत्मा नहीं बनती।
हम्म।
तो परमात्मा यहाँ कह रहे हैं कि आप जो निमित्त हैं, जो शक्ति स्वरूप आत्माएं हैं, वो अन्य आत्माओं की पालना करो। उनको सिर्फ ज्ञान नहीं दो, लेकिन जो भी संबंध संपर्क में आए, जैसे माँ के रूप में पालना के संस्कार आपके अंदर होने चाहिए।
जी।
इसलिए शक्ति माँ, देवी माँ कह करके याद करते हैं, क्योंकि आप सब ने भक्तों की, बच्चों की, सबकी पालना की है।
हम्म।
तो वो संस्कार अभी आप में होने चाहिए कि जो भी विद्यार्थी, जो भी स्टूडेंट आते हैं, उनकी आप ज्ञान और योग से पालना तो करो, लेकिन हर प्रकार से ध्यान रख करके उनको शक्तिशाली बनाओ तो उनकी कमजोरियां समाप्त हो जाएंगी।
बिल्कुल, इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि अनन्य अर्थात जो अन्य न कर सके वह करके दिखाने वाले। जो सब करते वो ही किया तो बड़ी बात नहीं। पालना का अर्थ है उन्हों को शक्तिशाली बनाना, उन्हों के संकल्पों को, शक्तियों को इमर्ज करना, उमंग उत्साह में लाना, हर बात में शक्ति रूप बनाना। इसी रूप की पालना अब ज्यादा चाहिए। चल रहे हैं लेकिन शक्तिशाली आत्माएं बनकर चलें, वो अभी आवश्यकता है। जो कोई नए भी आवे तो ईश्वरीय शक्ति की अनुभूति जरूर करें। वाणी की शक्ति की अनुभूति तो हो रही है, लेकिन जहाँ ईश्वरीय शक्ति है वह अनुभव कराओ।
जो भी नए बाबा के बच्चे आते हैं उनको वाणी बहुत अच्छी लगती है, क्लासेज बहुत अच्छी लगती हैं, कोई भी उनको समझाता है, बहुत अच्छा ज्ञान है।
जी।
परमात्मा कहता है लेकिन उनकी कमियां समाप्त नहीं होती। उसके लिए आपको पालना देनी होगी। शक्तिशाली बनाना ही पालना है। केवल किसी को ब्रह्मा भोजन खिला देना, किसी को विशेष खातरी कर देना, ये पालना परमात्मा नहीं चाहते हैं।
हम्म।
परमात्मा चाहते हैं जो भी बच्चे, जो भी नई आत्माएं आपके संबंध संपर्क में आए, उनमें ऐसी शक्ति भर दो जो विकारों पर, कमजोरियों पर वो विजय प्राप्त कर लें, क्योंकि उनके पास वो शक्ति अपनी नहीं है, इतना योग नहीं है, इतनी अंदर की महसूसता शक्ति नहीं है जो उनकी कमी कमजोरियां समाप्त हो जाएं।
जी।
इसलिए आप बच्चे ऐसे ज्ञान योग से शक्तिशाली पालना करो ताकि उनकी कमी कमजोरियां समाप्त हो जाएं, वो भी अपने अंदर शक्ति महसूस करें। इस पालना की वर्तमान समय बहुत ज़रूरत है ताकि वो अपने आप को इतना समर्थ मायाजीत बन करके, विजयी बन करके रह सकें। नहीं तो कई प्रकार के विघ्न आते हैं, छोटी-छोटी परिस्थितियां आती हैं, चारे चलते चलते बाबा का हाथ साथ छोड़ करके किनारे हो जाते हैं। पालना अगर मिलती है तो कोई भी आत्मा बाबा का हाथ छोड़ करके जा नहीं सकती।
जी।
इसलिए परमात्मा कहता आप बच्चे अनन्य बच्चे हो। अनन्य उनको कह रहे हैं परमात्मा जिसका कोई अन्य नहीं, एक परमात्मा ही जिसका है। परमात्मा अपने बच्चों को अनन्य कह करके संबोधित कर रहे हैं, क्योंकि महारथी बच्चे माना अन-, अनन्य, अनन्य कहते हैं जो विशेष आत्माएं होती हैं।
जी।
तो यहाँ पर परमात्मा कहता है जो अन्य नहीं कर सकते, कोई भी नहीं कर सकते, वो आपको करना है।
हम्म।
ऐसी सेवा करके दिखाओ जो दूसरे नहीं कर सकते, अन्य नहीं कर सकते, तब कहेंगे आप अनन्य हैं।
जी।
और अनन्य बन करके ऐसे शक्तिशाली बना दो जो कमज़ोर आत्माएं अगर आती हैं तो उनकी कमजोरियां समाप्त हो जाएं, उनको मेहनत न करनी पड़े, सहज ही विजयी बन जाए। इसलिए परमात्मा हम सबको अनन्य कह करके संबोधित कर रहे हैं।
बिल्कुल भाई साहब, आज हमने समझा कि कैसे हम साक्षात्कार मूर्त बनकर परमात्मा की प्रत्यक्षता कराएं व अन्य आत्माओं को भी ईश्वरीय अनुभव कराएं। भाई साहब, स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि वर्तमान समय प्रमाण हमें साक्षात्कार मूर्त बनना है। सहज योगी के साथ साथ श्रेष्ठ योगी महातपस्वी बनना है। परमात्मा ने कहा कि हमें ज्ञान का वर्णन करने के साथ साथ अनुभूति भी करानी है। केवल मात्र ज्ञान का पॉइंट नहीं सुनाना, अपितु पॉइंट ऑफ लाइट का अनुभव भी कराना है। परमात्मा ने कहा कि साक्षात बाप बनना ही साक्षात्कार मूर्त बनने की चाबी है और इसके लिए सर्वप्रथम हमें अपनी सर्व कमजोरियों को मिटाना है। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में इन्हीं महावाक्यों को हम और आगे बढ़ाएंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार।
अनुभव भी साक्षात्कार समान है। साक्षात्कार कराने के लिए आप साक्षात बाप बनो तो साक्षात्कार आप ही हो जाएगा। स्वयं को सर्व कमजोरियों से प्लेन बनाओ। शक्तियों को क्यों और किस रूप में याद करते हैं? पालना लेने के संकल्प से माँ के रूप में याद करते हैं। सर्व आत्माओं को प्रभु पालना अर्थात संकल्प व शक्तियों को इमर्ज कर उमंग उत्साह में लाओ। अनन्य अर्थात जो अन्य न कर सके वो करके दिखाने वाले।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।